नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UPSC IAS exam में। इस video में हम बात करने वाले हैं the Hindu editorial के डिटेल एनालिसिस और डिकोडिंग के बारे में। आज की डेट है 24th of March 2018 Saturday. This video is been presented by UPSC IAS exam YouTube channel. We believe in delivering excellence. तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि आज के जो चार editorials है वो इस वो कुछ इस प्रकार से है। एक है Tibet के ऊपर, दूसरा है Donald trump के ऊपर, तीसरा है हेल्थ मिशन के ऊपर और चौथा है अमेरिका के ऊपर। आइए दोस्तों पहले एडिटोरियल की बात करते हैं जिसका टाइटल इस तरह से है, the nation health the national health protection mission requires a bold holistic approach, जिसके अंदर बात की गई है हेल्थ के रिगार्डिंग और हेल्थ के लिए जो गवर्नमेंट स्टेप्स ले रहे हैं अब तक के लिए हिंदुस्तान की आवाम को जो हेल्थ की फैसिलिटीज प्रोवाइड करने के लिए जो देश में हेल्थ एक्टिविटीज और हेल्थ कमीशन और हेल्थ के जो मिशंस होते हैं उसके ऊपर कुछ बात की गई है। एनडीए गवर्नमेंट ने जो स्कीम लाई थी कि पाँच लाख रुपए तक की सहायता देनी है पुअर और वनरेबल फैमिलीज को, दस करोड़ से भी ज्यादा लोग इस प्रोग्राम का लाभ उठा सकते हैं, जिसका नाम रखा गया था आयुष्मान भारत, जो कि एक नेशनल हेल्थ प्रोटेक्शन मिशन के तहत था और ये कैबिनेट में हाल ही में अप्रूव किया है और इसका इम्प्लीमेंटेशन भी काफ़ी जल्दी होना काफ़ी आवश्यक है। और इस पूरी योजना का सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंस है वो दिया जाएगा कि गरीब और मध्यम वर्ग के लोग जो कि काफ़ी ज़्यादा पैसे खर्च नहीं कर सकते अपनी बीमारी या फिर उसकी इलाज के लिए, इसीलिए इस स्कीम को लाया गया है कि ये जो स्कीम है वो एक स्टेट गवर्नमेंट, हर एक स्टेट की स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट साथ में मिलकर इस स्कीम को, इस मिशन को जिसका नाम होगा आयुष्मान भारत, साथ में अकम्प्लाई कर सके। इस video के दौरान आगे चल के ये भी बात करेंगे कि यूएन के जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स होंगे इसके साथ इसके क्या कनेक्शंस है और हेल्थ इतना इम्पोर्टेंट क्यों है, क्योंकि कई एक्सपर्ट्स ने बताया है कि अगर देश को सबसे आगे ले जाना है तो देश की सबसे मजबूत कड़ी जो होनी चाहिए वो उसकी होनी चाहिए देश की हेल्थ। पूरे देश में जितने भी लोग हैं, जिससे जितने ज्यादा लोग अपनी हेल्थ अच्छी रख पाएंगे, अपनी देश जब अपने सारी आवाम की हेल्थ का सबसे ज्यादा ख्याल रख पाएगा तभी देश सबसे ज्यादा तेजी से प्रगति कर पाएगा। इस योजना के सक्सेसफुल इंप्लीमेंटेशन के लिए जो काफी इंपॉर्टेंट चीज है वो है कि एपेक्स काउंसिल ने ऐसा डिसाइड किया है कि ये जो योजना होगी वो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की पार्टनरशिप में होगी और इसी तरह से इस योजना को सक्सेसफुली इंप्लीमेंट किया जाएगा। और इस योजना का जो कोर फंडामेंटल बेस है वो ये है कि हर हिंदुस्तानी को इसका लाभ मिले और इसके साथ कुछ इसके साथ लीगल फ्रेमवर्क्स भी कनेक्ट हो, जिसके लिए कुछ सेपरेट लॉज बनाए जाए, जिस सेपरेट लॉज से बेनिफिट ये होगा कि ये जो स्कीम होगी वो काफी हद तक सक्सेसफुली इंप्लीमेंट होने के लायक और काबिल बन पाएगी और जो केयर चाहिए होगी इस स्कीम को वो पूरी केयर गवर्नमेंट के तरफ से सेंट्रली और स्टेट की तरफ से पूरी केयर सपोर्ट सब कुछ मिल पाएगा। इस चीज के रिजल्ट्स क्या मिलेंगे? इसके रिजल्ट्स कुछ इस तरह से मिलेंगे कि जो कि ज़्यादातर अभी प्राइवेट हॉस्पिटल्स के जो सिनारियोस चल रहे हैं उसमें ट्रीटमेंट्स काफ़ी महंगे हैं और हर एक इंडिविजुअल को वो प्राइस सेगमेंट में अपनी इलाज करवाने या ट्रीटमेंट लेने का पॉसिबल नहीं है। इसीलिए इससे कुछ हद तक प्राइवेट हॉस्पिटल्स और जो रेगुलेटरी कंट्रोल बॉडीज है उसके साथ मिलकर जो ओवर प्राइसिंग चल रहा है मार्केट में पूरे हिंदुस्तान में, इसके ऊपर कुछ लगाम लगाई जा सकती है। इसके अलावा जो एनएचपीएम है उसका बेनिफिट टारगेट एरिया ये है कि सीनियर सिटीजन्स, बच्चे और विमेंस को सबसे ज़्यादा सेंटर में रख के इस स्कीम को बनाया गया है। इसके अलावा काफ़ी सारी टर्मिनोलॉजीज को लेके शेड्यूल कास्ट्स और शेड्यूल ट्राइब को और उनके घरों और उनके परिवारों के लिए भी किस तरह से बेनिफिट का लाभ हो सके उसका भी इसके इस स्कीम के अंदर विवरण किया गया है। उसके बाद जो गवर्नमेंट है उसको काफ़ी ज़्यादा बोल्ड स्टेप्स लेने होंगे इस स्कीम को कंप्लीटली इंप्लीमेंट करवाने के लिए। और इसके अलावा जो फाइनेंशियल बात है कि जो इसका सारा खर्चा रहेगा वो खर्चा कहाँ से निकाला जाएगा, तो ऑब्वियसली सारा का सारा जो खर्चा है वो हिंदुस्तान के जो टैक्स पेयर है उनके टैक्स से इस स्कीम का भुगतान किया जाएगा। इसीलिए सरकार हमेशा इस बात पर गौर देती रहती है कि कृपया टैक्स चोरी ना करे और अपना जो भी हिस्सा टैक्स के तौर पे देना पड़ता है वो सरकार को दे, जिससे कि सरकार खुद एम्पावर्ड होगी और देश के लोगों की, देश की जनता की और देश के विकास और देश की प्रगति के लिए कुछ स्पेंड कर पाएगी। इस एडिटोरियल के अंदर डब्ल्यू एच ओ की भी कुछ बात हुई है जिसके अंदर कहा गया है यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को किस तरह से यू एच ओ ने, डब्ल्यू एच ओ ने डिफाइन किया है। तो डब्ल्यू एच ओ ने यू, डब्ल्यू एच ओ ने यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को कुछ इस तरह से बताया है कि all people obtain the health services they need without suffering financial hardship when paying for them. इसका शॉर्ट में मतलब ये होता है कि जो भी इंसान को किसी भी तरह की ट्रीटमेंट या हेल्थ सर्विस की ज़रूरत हो वो अपनी कोई भी सर्विस अवेल कर सके और कोई भी फाइनेंशियल हार्डशिप का सामना न करना करना पड़े। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की आइए दोस्तों कुछ बात कर लेते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2030 के लिए ये रखा गया है कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज की पूरे विश्व में सबको पूरी की पूरी हेल्थ फैसिलिटीज मिले। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की कुछ बात कर ले, बात कर लेते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स यानी पहली दफा स्टार्ट हुए थे में, जिसे दूसरे नाम से इस तरह से भी जाना जाता है मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स। उसके बाद हर 15 साल में ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स रिवाइज और एनालाइज दोनों किए जाते हैं। इस 2000 साल 2000 के बाद साल 2015 में भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स सेट किए गए थे और 15 की ही मीटिंग में 2030 तक के सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो कि बनाए गए थे, जिसमें कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को काफ़ी इंपॉर्टेंस दिया गया था और इंडिया को इस स्टैंडर्ड्स को मैच करने के लिए काफ़ी हद तक डेडलाइन तक पहुंचने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट देश के और विश्व के लिए है, जो यू यू डब्ल्यू एच ओ ने भी बताया और यूएन ने भी कहा है। अब बात करते हैं गवर्नमेंट इस तरह की पॉलिसीज को बनाने के बाद उसे सक्सेसफुली इंप्लीमेंट कर नहीं पाती है या फिर कैसे ऐसे लूप होल्स रह जाते हैं कि गवर्नमेंट ज़्यादातर किस्सों में ज़्यादातर पॉलिसीज में फेल हो जाते हैं। तो उसके बारे में बताया गया है कि गवर्नमेंट ज़्यादातर इन चीज़ों पे ध्यान नहीं देती, जैसे कि affordable housing, planned urban development, pollution control और रोड सेफ्टी। इन मामलों में कभी गवर्नमेंट ने अच्छी तरह से वर्कआउट नहीं किया है, जो कि एक रीज़न बताया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कि पब्लिक हेल्थ का बर्डन गवर्नमेंट पे ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि गवर्नमेंट इन चार चीज़ों पे ज़्यादा फोकस नहीं करती है। उसके बाद नीति आयोग के बारे में कुछ बताया गया है। नीति आयोग ने ये कहा है कि ये जो पूरी स्कीम है आयुष्मान भारत, उसको स्टेट यानी कि सेंट्रल लेवल सेंट्रल लेवल से ज़्यादा उसको स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर ज़्यादा छोड़ा जाए कि वो इस चीज़ के ऊपर कैसे वर्कआउट करेगी और इस तरह से इस स्कीम को सक्सेसफुली इंप्लीमेंट किया जा सकता है। लेकिन अंत में ये बात हो रही है कि NHPM has a national character, जो बनाया गया है एनएचपीएम जो मिशन है वो एक नेशनल मिशन है और इस मिशन इस मिशन को कंप्लीट करने के लिए एक सेंट्रलाइज यूनिफाइड बॉडी, उसके लिए एक सेपरेट लॉ और इस सर्विसेज को अवेल करवाने के लिए जो पॉलिसीज और strategy बनाई जाएगी वो एनएचपीएम के द्वारा बनाई जाएगी। जो ज़्यादातर इंप्लीमेंटेशन वर्क होगा वो स्टेट गवर्नमेंट के पास से होगा। It is a challenging task to make all this reality and the government will have to work hard to put in in place. यानी कि इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट को इस चीज को इंप्लीमेंट करवा के रिजल्ट्स लाने में काफी मुशक्कत का सामना करना पड़ेगा। इसके बाद का जो वीडियो है वो ज़्यादातर हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन इसके बारे में डिस्कस ज़रूर कर लेते हैं। ये जो आर्टिकल है वो कुछ यूएस के अंदर कुछ इंटरेस्ट रेट के बारे में बात की गई है और इसके ऊपर से हमें इंडिया को क्या देखने को रहेगा इसके बारे में बात है। यूएस के अंदर इस वीक के दौरान बेंचमार्क शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट होता है उसके ऊपर 0.25% का इजाफा कर दिया गया है। जो पहले था वो था 1.50 परसेंटेज यानी कि डेढ़ परसेंट, और अब जो है वो है 1.75 परसेंट, जो कि ये पूरे दशक का सबसे ज्यादा short term benchmark interest rate माना जाता है। क्रिटिक्स का कहना है कि इसकी एडवर्स इफेक्ट होगी वो स्टॉक मार्केट्स और पूरी की पूरी इकोनॉमी पे पड़ेगी। उसके अलावा It will spill over into other markets, यानी कि जब अमेरिका की मार्केट में कुछ ना कुछ चेंज आएगा पॉजिटिव या नेगेटिव, तो उसका पूरा का पूरा चेंज जो होगा वो इंटरनेशनल स्टॉक मार्केट में भी देखने को मिलेगा और जो कॉरपोरेट डेब्ट्स होंगे उसके ऊपर भी इसकी काफी हद तक असर रहेगी और अफेक्ट्स द असेट प्राइस, यानी कि जो प्रॉपर्टीज और असेट्स के जो रेट्स होंगे इससे काफी उसको भी एडवर्स अफेक्ट होगी। और जो इंडिया के नजरिए से देखा जाए तो जब अमेरिका की मार्केट में स्टॉक मार्केट में कुछ नेगेटिव चेंज देखने को मिलेगा तो वर्ल्डली बेसिस पे उसकी इफेक्ट होगी और काफी हद तक इंडिया की काफी सारी कंपनीज है जो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज के अलावा काफी अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज में भी रजिस्टर्ड है, तो हमारे यहाँ स्टॉक एक्सचेंज में भी काफी ज्यादा ज्यादा हद तक सेंसेक्स में गिरावट देखने को मिल सकती है। इसके अलावा जो तीसरा आर्टिकल है वो भी अमेरिका की तरफ से ही है, अमेरिका को रिलेट करता हुआ है। ये जो आर्टिकल है वो है Donald trump और उसकी कुछ ऐसी महत्वपूर्ण डील ब्रेकिंग बातों के बारे में। इस बा, इस बारे आर्टिकल में कुछ बताया गया है कि अमेरिका के राष्ट्रपति Donald trump का काफी हद तक नजरिया दूसरे राष्ट्रपतियों से अलग था और वो कहीं ना कहीं उसके साथ जो रिलेटेड बॉडीज है, गवर्नमेंट बॉडीज और उनके जो हेड्स है उनके साथ उसकी कुछ अनबन चल रही है। ज्यादातर वो लोगों से कहते आ रहे हैं कि मेरा जो नजरिया है, मेरा जो इंटरनेशनल टर्मिनोलॉजी पे जो व्यू पॉइंट है वो कई सारे लोगों से मैच नहीं होता है। इसी बीच there has been a deal with anti Iran hawks getting key post in the US president's team, the nuclear deal becomes the target. ये जो है वो सेमी हेडलाइन बताई गई है इस पूरे के पूरे एडिटोरियल की, जिसमें बताया गया है कि जो एंटी ईरान हॉक्स थे उन्हें एक बहुत ही महत्वपूर्ण पोस्ट दी गई है यूएस प्रेसिडेंशियल टीम के अंदर, जो इस मुद्दे को बनाती है एक न्यूक्लियर डील के ऊपर ध्यान देने वाली बात को। There has been no secret that US President Donald Trump और उसके सेक्रेटरी स्टेट के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जिनका नाम है रेक्स टिलर टिलरसन, उनकी कुछ कई समय से अनबन चल रही है और फॉरेन पॉलिसीज के इश्यू को लेकर काफी तनाव की स्थिति रही है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका के बीच में। उन्हें हाल ही में पिछले महीने ही अपनी पोस्ट से बेदखल कर दिया गया था क्योंकि मिस्टर ट्रंप और उनके विचारों में कई topics पे समझौतियां नहीं मिल पाती थी और न्यूक्लियर डील ईरान वाली जो थी उसके ऊपर तो खास करके। आइए कुछ बात कर लेते हैं इस आर्टिकल के ऊपर जो कि एक तरह से कहा जा सकता है कि एक ट्रंप के ऊपर एक बायस्ड आर्टिकल है जिसको नेगेटिव तरीके से भी लिया गया हुआ है, कंप्लीटली बायस आर्टिकल भी इसे बोल सकते हैं, जिसके अंदर पिछले प्रेसिडेंट और करंट प्रेसिडेंट की एक तरह से कंपैरिजन बताई जा रही है, जिसमें बताया गया है कि 2015 में जब ओबामा की गवर्नमेंट चल रही थी, प्रेसिडेंटशिप ऑफ ओबामा, उस समय के ऊपर उन लोगों ने एक सिग्नेचर डिप्लोमेटिक अचीवमेंट साइन किया था ईरान और पीस के साथ, पीस ईरान और अमेरिका के बीच में, जिसमें न्यूक्लियर प्रोग्राम्स के बारे में कुछ मुद्दों को लेकर डिस्कशन हुई थी और एक ट्रीटी साइन हुई थी। लेकिन ट्रंप का कहा जा रहा, ट्रंप के द्वारा कहा जा रहा है कि वो अब तक की सबसे बुरी यानी कि द वर्स्ट डील एवर थी और इस कैंपेन से the deal upon being elected rip off की पूरी की पूरी जो डील थी, ट्रंप का कहना है कि पूरी की पूरी डील बहुत ही नेगेटिव तरीके से बनाई गई थी और इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं रहता है, ये ट्रंप का मानना है। और एक जो नए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है जिनका नाम है माइक पॉम्पियो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये नाम जानना ज़रूरी है क्योंकि अभी ये करंटली चेंज हुए हैं, एक महीना तक का ही समय हुआ है, और वो भी काफ़ी तरह से ईरान के ऊपर बाज नज़र लगाए बैठे हैं। और इसके अलावा जो रैशनल आर्ग्यूमेंट्स है favour of nuclear arrangement with Obama's administration as well as European power, काफी हद तक ओबामा ने, ओबामा के ऊपर बॉम्बार्डिंग की गई है ट्रम्प्स के द्वारा कि वो जो भी ये जो डील हुई है ईरान के साथ में न्यूक्लियर डील, न्यूक्लियर प्रोग्राम्स और जो भी सिग्नेचरी डिप्लोमेटिक अचीवमेंट्स हुए हैं वो काफी हद तक कन्विंसिंग नहीं है। There there's been main objective was to stop Iran from acquiring nuclear weapons. ये जो डील थी वो इस तरह से थी कि ईरान को कहीं ना कहीं रोका जाए कि न्यूक्लियर वेपन्स को बाई ना करे। और ये जब बात चल रही थी तब वहाँ के जो राष्ट्रपति थे 2013 में, वो हाल ही में वही है हसन रोमानी, उस समय भी ये सारी चीज़ें जो थी ये ईरान को न्यूक्लियर वेपन्स एक्वायर करने से रोकने के लिए थी, क्योंकि ईरान से ज़्यादातर खतरा जो है अमेरिका के वेस्ट एशिया वाले पोर्शन में जो आने वाले कंट्रीज हैं उसको सबसे ज़्यादा है सऊदी अरेबिया, इसराइल। और जो न्यूक्लियर पावर जब सबसे ज़्यादा ईरान कंज्यूम करेगा तो हो सकता है कि नेबरिंग कंट्रीज, वहाँ की जो नेबरिंग कंट्रीज है उनको काफ़ी हद तक इस स्थिति से तनाव में रहना पड़ सकता है और पावर्स की भी काफ़ी डायनामिक और डिप्लोमेसी देखने को मिल सकती है। Saudis and the Iranis, Israelis are as much afraid of an Iran which nuclear power as they are of Iran as a non-nuclear region power. ये जो ईरान का जो रीजन है उसके साथ के जो सराउंडेड कंट्रीज है सऊदी अरेबिया और इसराइल, वो काफ़ी हद तक ईरान के न्यूक्लियर पावर की जो बाइंग है, जो जो कि वो मार्केट से सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर पावर ले रहे हैं, उससे ज़्यादा सबसे ज़्यादा तकलीफ में ये सारे कंट्रीज है। और ट्रंप ने इन कंट्रीज को सपोर्ट करने का प्रॉमिस किया है, क्योंकि जब भी ट्रंप का इलेक्शन हुआ था उसके बाद ट्रंप ने इसराइल और यूएई के दौरे किए, जहां पे उन्होंने देखा शिया सुन्नी की कॉन्फ्लिक्ट्स के भी बारे में उन्होंने काफ़ी डिस्कशंस की और अपने व्यू पॉइंट्स दिए थे।
अंत में बताया गया है कि ये जो मिस्टर ट्रंप की जो भी यूएस को लेके न्यूक्लियर पावर के ऊपर जो भी नीतियां है वो ज़्यादातर पॉलिसीज में अमेरिका को न्यूक्लियर पीस से बाहर निकाल रहे हैं, तो यूरोपियन जो ग्रुप है वो इस चीज़ को काफ़ी हद तक इग्नोर कर रहे हैं और उसे पसंद भी नहीं कर रहे हैं। और दूसरी तरफ खुद अमेरिका के अंदर जो सेक्रेटरी काउंसिल है वो भी इस बात को ज़्यादातर नेग्लिजिबल रेट पे ही सैंक्शन कर रहा है। उसके बाद का जो आर्टिकल है वो है Tibet के बारे में। जब Tibet ने बताया है कि Tibet is not a card, यानी कि Tibet, ये जो आर्टिकल है वो Tibet, इंडिया और चाइना के व्यू पॉइंट और एंगल्स से दिया गया है कि जिसमें सेमी हेडलाइंस है Tibet is not a card, India must refresh its overseas China policy and its domestic engagement with the Tibetan community. कि Tibet क्या चाहता है, Tibet अभी किस दौर से गुजर रहा है, इंडिया और Tibet के बीच में क्या रिलेशंस है, Tibet और चाइना के बीच में क्या रिलेशंस है, और इन सारी मशक्कत के बाद टिबेटन कम्युनिटीज क्या सफर कर रही है और क्या चाहती है। तो चलिए दोस्तों इसके ऊपर बात करते हैं। Let's discuss the matter from the viewpoint of China, India and Tibet individually. Dalai Lama जो है वो इस टॉपिक के काफी सेंटर में माने जाते हैं, क्योंकि दलाई लामा जो है वो यहाँ के स्पिरिचुअल गुरुज है और ज्यादातर लोग दलाई लामा की बात को कंप्लीटली अग्री करते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं इंडिया के एंगल से कि इंडिया ने अब तक Tibet के लिए क्या-क्या किया है। अब तक इंडिया ने टिबेटियन कम्युनिटीज को काफी दफा शेल्टर्स प्रोवाइड किया है, उनके रेफ्यूजीज को यहाँ पे इंडिया में पनाह दी है और यहाँ के जो Tibet के जो भी रेफ्यूजीज या फिर मूव ऑन करके माइग्रेट करके आने वाले लोग हैं उनमें से कई सारे लोगों को ज़्यादातर फैसिलिटीज, इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज, रहने खाने पीने की सुविधा और सिटीजनशिप तक का भी सेटल अरेंजमेंट किया हुआ है। 40 settlements between India and Tibet, अब तक इंडिया और Tibet के बीच में 40 ऐसे अच्छे सेटलमेंट्स हुए हैं जिससे इंडिया से ज़्यादा हेल्पफुल और कोई कंट्री Tibet के अराउंड नहीं है। इंडिया ने अब तक काफ़ी हेड्स, काफ़ी हेल्प्स प्रोवाइड्स की है और जो टिबेटियन कम्युनिटीज़ है उनको फंड्स, हेल्थ और सपोर्ट हर तरह से प्रोवाइड किया गया है, जिससे कि Tibet अपने आप को स्ट्रॉन्गर बना सके और कहीं पर भी अपने आप को चाइना के सामने वीकर या सिंगुलर फील ना करे। और इस अला-, इसके अलावा इंडिया ने काफ़ी सारे कंस्ट्रक्शन ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर वाली भी एक्टिविटीज़ की है, रोड्स, रेल्स, ट्रांसपोर्टेशन की भी जो फैसिलिटीज थी वो इंडिया और Tibet के बीच में काफ़ी स्ट्रॉन्गर की है पिछले 20 सालों में। चलिए दोस्तों इसके बाद बात करते हैं कि Tibet का इसके ऊपर क्या एंगल है। Tibet is a nation divide by driven by their spiritual leader Dalai Lama, यानी कि ये जो लाइन है इसके ऊपर ये बताया जा सकता है कि दलाई लामा एक ऐसे इंसान है जो Tibet से बिलोंग करते हैं और पूरा जो नेशन है Tibet वो सबसे ज्यादा अगर किसी की बात सुनता, मानता और गौर करता है तो वो है सिर्फ और सिर्फ मिस्टर दलाई लामा।
Tibet किस परिस्थितियों से गुजर रहा है उसकी कुछ बात करते हैं। Tibet is constantly striving for free Tibet with no involvement of any nation to be peaceful nation of the world. Tibet चाहता है कि वो खुद एक पीसफुल नेशन के तौर पे वर्ल्डली एक ऐसी इमेज उभर उभर कर ला सके और कोई भी नेशन उसके अपने सलीके से गुजरने में कोई इन्वॉल्वमेंट ना रखे। उन लोगों की ये डिमांड है कि उन लोगों की जो Tibet की नेक्स्ट जनरेशन आए वो एक फ्री नेशन में कुछ सांस ले, कुछ जिए, कुछ सोचे, कुछ आगे बढ़े। और जो नेक्स्ट दलाई लामा होंगे करंट दलाई लामा के बाद में, वो कुछ एज पोजीशन एक्वायर करने से पहले अपने नेशन में फ्री एयर और फ्रीडम की मांग करते हुए नजर आ रहे हैं और कोई भी नेशन Tibet के अंदर इंटरफियर इन्वॉल्वमेंट ना रखे। ये Tibet की सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट और डिमांड आज के तौर पे मानी जा रही है। इसके बाद बात करते हैं चाइना का एंगल क्या है। China is the nation with the world's number one population, यानी कि चाइना है जिसके ऊपर पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन जिसके टैग लाइन पे बनी है वो है चाइना। और चाइना हर दफा यही कोशिश करता रहता है कि उसको ज्यादा से ज्यादा लैंड एरिया मिले ताकि ताकि वो अपने नेशन को एक्सपांड कर सके। इसके ऊपर Tibet के ऊपर यही रीजन से उन लोगों ने एक तरह से कह सकते हैं चढ़ाई करके रखी हुई है। दूसरी ओर से देखते हैं तो उन लोगों ने, चाइना ने Tibet के लोगों को Tibet कार्ड प्रोवाइड किया है, जिससे कि चाइनीज एरिया में जो चाइना कंप्लीटली ओरिजिनली चाइना है उनको पार्टली चाइनीज सिटीजनशिप का भी एडवांटेज मिले। और मिस्टर शी जिनपिंग है जिसको हाल ही में एक फार्सिएबल प्रेसिडेंशियलशिप का भी अप्रूवल मिल चुका है, वो ज्यादातर अब जो भी डिस्कशन लेंगे, डिसीजन लेंगे और डिस्कशन करेंगे वो ज्यादातर Tibet की मैटर्स पे ही होंगे। और अब बात करते हैं कंक्लूजन क्या है इस बात का, इस एडिटोरियल का जो एम है, जो जिस्ट है हमें बताने का वो क्या है। वो ज्यादातर बात की है जिसका टाइटल ही यही है कि Tibet is not a card. Tibetan लोग ये चाहते हैं कि हमें किसी भी नेशन की ऐसी इन्वॉल्वमेंट की जरूरत नहीं है जिससे हमारी फ्रीडम है वो छीन जाए या फिर हमारे देश के नागरिकों को, हमारे सिटीजन्स को कहीं रेफ्यूजी की तरह या फिर कहीं माइग्रेट करके जाना पड़े, किसी की शरण लेनी पड़े, ये हमें जरा भी गवारा नहीं है। हमें एक कंप्लीटली इंटरफियरिंग फ्री एनवायरनमेंट चाहिए। हमारा नेशन एक पीसफुल नेशन के तौर पर रहना चाहता है without कोलोबरेटिंग और बीइंग सरेंडर्ड to any nation. ना हमें चाइना के साथ रहना है, ना कहीं इंडिया के साथ, हमें एक फ्री नेशन के ऊपर रहना है। ये सारी बात की गई है और इसीलिए इसका जो कोर एजेंडा टाइटल बताया गया है वो है Tibet is not a card. Card के आधार पर हमें डिसाइड ना करें कि हम टिबेट कार्ड होल्ड करते हैं तो हम चाइना में पार्टली सिटीजनशिप का भी एडवांटेज ले सकते हैं। हमें कार्ड नहीं चाहिए, हम लोग को फ्रीडम चाहिए। दलाई लामा भी यही चाहते हैं, अपने अनुयायी को भी दलाई लामा यही बोलते हैं, अहिंसा से वर्ते यहिंसा से रहे, और हमारी जो मांग है वो शांतिपूर्ण रीत से और पैटर्न से दोनों तरफ के देशों से और सराउंडिंग सारे देशों से यही मांग करे कि Tibet want to be the free nation in the world. तो दोस्तों, thank you so much for watching this video. Please like the video, share the video with your near and dear ones, and please don't forget to subscribe our channel and do press the bell icon, जिससे कि आपको पता चलेगा जब भी हम नई वीडियो पोस्ट करेंगे आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और इस वीडियो के अंत में हमारे कुछ ऐसे लिंक्स दिए गए हैं जिससे कि आपको टेस्ट पेपर, स्टडी मटेरियल और ईमेल प्रोग्राम्स जो हमारे चल रहे हैं जो कि एब्सोल्युटली फ्री है, जिसके अंदर आप रजिस्ट्रेशन करके काफी सारी ऐसी नोट्स और डिटेल मटेरियल को प्राप्त कर सकते हैं एब्सोल्युटली फ्री, जो कि आपको ias की beginners प्रिपरेशन के लिए दी बेस्ट मानी जा रही है। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद।